बिहार की बेगुसराई सदर अस्पताल में उस वक्त हड़कंप मच गया जब देर शाम बेगुसराई डीम तुशार सिंगला ओचक निरिक्षन करने के लिए अस्पताल पहुँच गये हलाकि डीम तुशार सिंगला ने सदर अस्पताल की ववस्था को देख कर संदोश व्यक्त किया और कहा कि कुछ कम्या हैं जिने जल्द ही दूर कर लिया जाए तुशार सिंगला ने निरिक्षन के दौरान चिकित्सा कक्ष चिकित्सा को की उपस थी दवा वित्रण के इंद्र आईसीउ सेट मरीज के वोर्ड का निरिक्षन किया इस दौरान उन्होंने मरीजों से बाचीब भी की और उनकी समस्याओं की चानकारी ले मौके पर डियम ने कहा कि सदर अस्पताल में विवस्था अच्छी है लेकिन फिर भी अभी और मरीजों की संख्या बढ़ सकती है और सदर अस्पताल में इसके लिए उपयोक्त जखह भी नहीं है इस दिशा में भी निर्देश दिये गए हैं कि अतिरिक्त बेग की विवस्था की जाए उन्होंने कहा कि ऑक्सीजन सप्लाई पर भी जोर दिया जाए साथ ही साथ निबंधन को लेकर कुछ समस्याय सामने आ रही थी उसे भी दूर करने के लिए ठोस कदम उठाने के निर्देश दिये गए हैं उन्होंने कहा कि इलाज के क्रम में अगर किसी की मौत होती है और वैसे में एक मौचरी वाहन रहने की वज़़ा से कभी-कभी परिशानियों का सामना भी करना पड़ता है उसके लिए अभी ही विभाग के द्वारा पत्र जारी कर दिया जाए और अतरिक्त मौचरी वहान की भी चल्द विवस्था करनी जाए हुस्पिटल का अवस्था अच्छा है यहां पर जीविका दीदिकीर सोही भी चलती है बट एक ही थोड़ा तंसर जो हम लोगता है कि पेशेंट का जो लोड है होस्पिटल और बी ले सकता है ज्यादा पेशेंट यहां पर हो सकता है इसके लाबा यहां पर डॉक्टर्स का जो अटेंडनेस है या उपस्ती दिये उसको लेकर भी हम लोगोंने बात की है और हम जही प्रयास करेंगे कि आने वाली दियुनों में जो भी इसके लंबित का रहे हैं सदरस्पताल के वो पूरे हो और इसके लाबा जो भी यहां पर नया कोई अगर प्रतल पाता है उसको भी हम लेकर आएंगे हमारा यहां पर पीयसे प्लांट भी पूरी द्रा उस वरस् कि जरूरत है कि प्राइवेट क्लीनिंग और प्राइवेट हॉस्पिटल का बहुत संख्या में जहां पर हैं जो हमारा हाइवे और इंटेडियर इलाके हैं वहां पर भी काफिया मातरा में ऑप्ति लोगों है इसलिए काफी पेशेंट का जो लोड है वो डाइवर्ट हो जा है वो ग्रामी ने इलाके के शहरी इलाके के अंदो सवास्ते सुगिदाय है हमारे जितने एल्फ के स्टाफ हैं उपिसर इसके प्रती साजग है इसके बातिन तो सेंसिटाइज भी विवाग की तरब से किया जाता है तो यहीं प्रियास रहेगा कि आने वाले दिनों में सबर इसके लिए दिशा निर्देश दिये गए हैं हमारे जितने डॉक्टर्स हैं स्वास्ते विवाग की तरब से भी इसके समय समय पर बात की जा रही है और हमारे यहां पर डेंगू पेशिंट का लोड भी इतना ज्यादा नहीं है लेकिन हम इसको लेकर भी ध्यान रखें क्या आने वाली अभी तिहारों का सीजन आ रहा है अभी दुल्गा पोजा दिशारा जा उसके बार दिवाली और उसके बार चट पोजा का टाइम है तो ताफी बीड़बाट बढ़ेगा हमारे पब्लिक प्लेसीज में तो हम डेंगू को लेकर सजग हैं हमारे जितने नगर निक दरामीने इलाके हैं हमाँ पर हम इसका घ्यान रथे हैं